हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में 32 size princess cut padded blouse की कटिंग का वीडियो आपके साथ शेयर करूँगी और यहाँ पर स्टिचिंग भी बताऊँगी आपको किस तरीके से करनी है। तो देखिए, सबसे पहले हम बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर बैक पार्ट की टोटल लेंथ ली है साढ़े चौदह इंच और एक लाइन ड्रॉ करके मैंने इसे सीधा कर लिया है। शोल्डर लेने हैं डीप नेक ही ये, तो यहाँ पर पाँच इंच शोल्डर लिए हैं, सवा पाँच इंच मैंने आर्म होल्स लिए हैं। इस तरीके से आपको एक लाइन ड्रॉ करके इसको सीधा कर लेना है और चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है हमें, चौथा भाग लेना है यहाँ पर। तो बत्तीस चेस्ट है, बत्तीस का चौथा भाग यहाँ पर हुआ आठ इंच और दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेना है। हाफ इंच इस तरफ करना है क्योंकि डीप नेक के बाहर की तरफ हाफ इंच लेकर और यहाँ से एक इंच की गोलाई दे देनी है आपको आर्म होल्स की तरफ इस तरीके से। कमर है यहाँ पर 26 इंच, तो 26 का चौथा भाग हम लेंगे यहाँ पर साढ़े छः इंच और एक्स्ट्रा मार्जिन ले लेंगे तीन इंच का, क्योंकि हम बैक पार्ट में प्लेट्स डालते हैं इसलिए हमने यहाँ पर एक इंच मार्जिन बढ़ा कर लिया हुआ है और इसे इस तरीके से कट कर लेंगे। तो यहाँ पर 32 साइज़ का ये पैडेड ब्लाउज़ है प्रिंसेस कट पर और इसका बैक नेक डीप है, इसलिए मैंने यहाँ पर शोल्डर पाँच इंच और आर्मोल सवा पाँच इंच लिए हुए हैं। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर इसकी कटिंग कर ली है। अब हम यहाँ पर नेक विड्थ के लिए मार्किंग करेंगे। तो नेक विड्थ में यहाँ पर दो इंच ले रही हूँ। अगर आप बैक पार्ट में डोरी लगा रहे हैं तो आप सवा दो ढाई इंच तक भी ले सकते हैं। नेक लेंथ ली है मैंने दस इंच, नीचे से विड्थ में लिया है तीन इंच और इस तरीके से एक बॉक्स बना लेना है और यहाँ पर राउंड शेप दे रही हूँ मैं इस तरीके से। अगर आप अपनी पसंद से कोई और नेक बनाना चाहें तो आप बना सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर हमें इसे कटिंग कर लेनी है। तो ये बैक पार्ट में बॉर्डर दिया हुआ है, तो मैं यहाँ पर इसे इस तरीके से रखकर कटिंग कर लूँगी। मेन फैब्रिक को थोड़ा बढ़ाकर मैंने यहाँ पर कट किया हुआ है। अब देखिए इसमें हमें कप्स लगाने हैं, तो मैं सबसे पहले यहाँ पर फ्रंट पार्ट की कटिंग मेन फैब्रिक पर कर रही हूँ, अस्तर पे नहीं कर रहे हैं। अस्तर को थोड़ा बढ़ाकर कट करेंगे। तो एक लाइन ड्रॉ करके मैंने मेन फैब्रिक को थोड़ा यहाँ पर लाइन ड्रॉ करके मेन फैब्रिक को मैंने सीधा कर लिया है और एक लाइन ड्रॉ करके मैंने यहाँ पर एक्स्ट्रा ले लिया है हाफ इंच और हाई हुक की पट्टी के लिए मैंने हाफ इंच इस तरफ से भी एक्स्ट्रा लिया है और मैंने यहाँ पर नीचे भी एक्स्ट्रा लिया हुआ है। तो नीचे की तरफ से भी आपको हाफ इंच ले लेना है और हाफ इंच से थोड़ा कम हाई हुक की पट्टी के लिए यहाँ से ले लेना है और इसे एज it is draw कर लेना है आपको। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर मार्किंग कर लेनी है और आर्मोज तरफ से एक इंच और नीचे की तरफ से दो इंच एक्स्ट्रा ले लेना है। तो देखिए इस तरीके से हम यहाँ पर इसकी कटिंग कर लेंगे। आर्मोल्स की गोलाई हम स्टिचिंग के टाइम पर देंगे जब हम प्रिंसेस कट वाले पार्ट को अटैच कर लेंगे और इसे इस तरीके से कट कर लीजिएगा।
अब देखिए हमें क्या करना है, यहाँ पर मार्किंग करनी है विड्थ की। तो यहाँ से लेंगे साढ़े तीन इंच, थ्री पॉइंट फाइव इंच लेना है और नेक विड्थ ले रहे हैं दो इंच, नेक लेंथ लेंगे हम यहाँ से सात इंच, विड्थ में ले लेंगे यहाँ से तीन इंच और इस तरीके से एक बॉक्स बना लेंगे और यहाँ पर राउंड नेक ड्रॉ कर लेंगे इस तरीके से। विड्थ में लिया है साढ़े तीन इंच, ऊपर से टक्स पॉइंट लेना है आपको साढ़े दस इंच पर। टक्स पॉइंट साढ़े दस इंच पर लिया है और इसे इस तरीके से मिला देंगे हम। अब देखिए यहाँ पर आपको विड्थ की मार्किंग करनी है तो विड्थ आपको लेनी है डेढ़ इंच, वन पॉइंट फाइव इंच और यहाँ से लेंथ में भी वन पॉइंट फाइव इंच लेकर इस तरीके से मिला देना है और इसे हाफ इंच जो हमने एक्स्ट्रा लिया था उसे हम कम कर देंगे यहाँ से इस तरीके से। तो फ्रेंड्स आपको पैडेड ब्लाउज़ के लिए मेन फैब्रिक को पहले कट करना होता है। अगर आप नहीं कर पाते हैं तो आप पहले इसे पेपर पे कट करके और मेन फैब्रिक को कट कर लें। उसके बाद हमें अस्तर का कपड़ा थोड़ा बड़ा रखना होता है क्योंकि हम पैड लगाते हैं जब हमारा कपड़ा अंदर की तरफ खींचता है तो मेन फैब्रिक बराबर रहेगा इससे आपका, इसलिए आपको इससे इसी तरीके से कटिंग करेंगे तो आपका जो पैडेड ब्लाउज़ है वो बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। और अगर आपका मेन फैब्रिक पतला होता है तो अस्तर का कपड़ा आपको दो लगाने होंगे, एक मेन फैब्रिक के साथ अटैच करना होगा और एक कप के लिए अलग से लगाना होगा। तो यहाँ पर मेरा मेन फैब्रिक का जो कपड़ा है वो थोड़ा मोटा ही है तो मैं यहाँ पर एक ही लाइनिंग का यूज़ कर रही हूँ। अब देखिए हमें यहाँ पर कप इस तरीके से मेन फैब्रिक को हम यहाँ पर रखेंगे और इसे अस्तर के ऊपर मार्किंग कर लेंगे यहाँ पर इस तरीके से। और देखिए मैंने लेंथ नीचे से लेंथ में इसे बढ़ाकर कट करा हुआ है और साइड से मैंने यहाँ पर प्रिंसेस कट वाले पार्ट को थोड़ा बढ़ाकर कट करा है, हाफ हाफ इंच। तो इसी तरीके से आपको अस्तर का फैब्रिक कट करना है प्रिंसेस कट वाले पार्ट में। ये हमें पैडेड ब्लाउज़ में ही करना है। अगर आप नॉर्मल प्रिंसेस कट बना रहे हैं तो आपको पहले अस्तर के कपड़े को ही कट करना है, उसके बाद ही मेन फैब्रिक को कट करना है। तो देखिए इसमें हम कप अटैच करेंगे। अब हमें स्लीव्स की कटिंग करनी है तो देखिए यहाँ पर हम दो इंच को छोड़ देंगे और ऊपर से हाफ इंच को छोड़ने के बाद हम यहाँ पर आर्मोल्स को नाप लेंगे कितने आ रहे हैं हमारे आर्मोल्स।
तो देखिए यहाँ पर आर्मोल्स आ रहे हैं हमारे सात इंच तो उसमें हम हाफ़ इंच प्लस कर देंगे। तो यहाँ पर साढ़े सात इंच लेंगे और स्लीव्स लेंथ ली है मैंने साढ़े चार इंच चार इंच हमें तैयार रखनी है और साढ़े सात इंच पर एक बॉक्स बना लेंगे इस तरीके से और यहाँ पर ढाई इंच पर डाउन करेंगे इसे और एक तिरछी लाइन ड्रॉ कर लेंगे इस तरीके से और यहाँ पर स्लीव्स का शेप दे देना है आपको। राउंड में लेंगे हम यहाँ पर पाँच इंच और दो इंच इधर से एक्स्ट्रा मार्जिन का बढ़ा लेंगे और इसे इस तरीके से मिला देंगे। अब इसे कट कर लेना है आपको। तो देख, देखिए यहाँ पर स्लीव्स कटिंग हो गई। सेंटर में कट लगाने के बाद यहाँ पर हमें गहराई दे देनी है स्लीव्स में। और यहाँ पर आप मार्किंग कर लें ताकि आपको स्लीव्स जोड़ते समय ध्यान रखें कि हमें फ्रंट में ही अटैच करना है। अब हम इसे मैन फैब्रिक पर कट कर लेंगे। तो मैन फैब्रिक पर यहाँ पर बॉर्डर दी हुई है तो बॉर्डर के अकॉर्डिंग हम इसे यहाँ पर कट कर लेंगे। अगर आप इसमें बड़ी स्लीव्स लगाना चाहें तो वो भी लगा सकते हैं। कटिंग कंप्लीट हो गई है और मैं यहाँ पर बैक में बुकरम लगाऊँगी नेक पर। तो यहाँ पर मैंने बुकरम लिया हुआ है, नेक विड्थ दो इंच ली है और नेक लेंथ दस इंच ली है। विड्थ में यहाँ पर तीन इंच लिया हुआ है और इस तरीके से बॉक्स बना लेंगे। अगर आप लंबाई और चौड़ाई अपने अकॉर्डिंग रखना चाहें तो आप थोड़ा बढ़ा भी सकते हैं। यहाँ पर मैंने राउंड शेप ड्रॉ कर लिया है इस तरीके से। हाफ़ इंच एक्स्ट्रा लेते हुए इसे कट कर लेंगे और हम इसे एक्स्ट्रा फैब्रिक पर अटैच कर लेंगे। अगर आपके पास चिपकाने वाली पेस्टिंग होती है तो आप उसे प्रेस से अच्छे से चिपका लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर एक्स्ट्रा कपड़े पर इसे रख लिया है। अब हम यहाँ पर नेक की कटिंग कर देंगे अस्तर वाले कपड़े पर। सेंटर से भी इसे कट कर लेंगे और दोनों पार्ट को आमने सामने रखेंगे और यहाँ पर प्रिंसेस कट वाला पार्ट अटैच कर लेंगे। तो ये हमें अलग अलग ही जोड़ना है क्योंकि इसमें हम कप लगाएँगे। दूसरा वाला पार्ट भी इसी तरीके से तैयार करें। अब देखिए मैन फैब्रिक वाले पार्ट को भी हमें इसी तरीके से जोड़कर तैयार कर लेना है। नीचे से हमें ऊपर की तरफ़ को जोड़ना है और इस पर डबल सिलाई लगा लेनी है हमें।
ऊपर से टक्स टक्स पॉइंट ले लेना है साढ़े दस इंच पर। यहाँ पर टक्स पॉइंट पर हम यहाँ पर पैड लगाएँगे। तो देखिए, अगर आप किसी ज़्यादा हाइट वाली लेडीज़ का ब्लाउज़ बनाते हैं तो आपको टक्स पॉइंट साढ़े दस पर लेना है। और अगर आप किसी कम हाइट वाली लेडीज़ का ब्लाउज़ बना रहे हैं तो उसमें आपको टक्स पॉइंट दस इंच पर लेना है। और इस तरीके से पैड को उल्टा करने के बाद हमें यहाँ पर इसके ऊपर अटैच कर लेना है। पक्का कर लेना है आपको यहाँ पर। और इस तरीके से पैड को खोल लें और साइड में से हाथ से आप सारे कपड़ा निकाल लें। दूसरी तरफ़ भी आपको इसी तरीके से करना है, टक्स पॉइंट पर निशान लगाना है आपको साढ़े दस इंच पर। ऊपर से ही लेना है आपको और इस तरीके से आपको कप का सेंटर निकाल लेना है और इस तरीके से कप को उल्टा करने के बाद इस तरीके से इस पर अटैच कर लेना है। आप चाहें तो इसे सुई धागे के साथ भी अटैच कर सकते हैं। और चाहे तो मशीन पर भी अटैच कर सकते हैं। अब हम इस, हमारा मेन पार्ट लेने के बाद इसे इसके ऊपर रख लेना है। अब हमें इसको अटैच कर लेना है। आप चाहें तो पिन भी लगा सकते हैं इस तरीके से।
हाँ
और इसे सिलाई लगाकर पैक कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए फिनिशिंग के साथ हमारे कप अटैच हो जाएँगे। तो देखिए हमने यहाँ पर सिलाई लगा ली है और आपको दूसरा वाला पार्ट भी इसी तरीके से अटैच कर लेना है। एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है। तो देखिए हमने जो अस्तर के कपड़े पर बढ़ा कर लिया हुआ था, उसे हम इस तरीके से कट करके निकाल देते हैं। पर अगर ये छोटा होता है तो हमारा फ्रंट का कपड़ा भी खिंचाता है। तो इस तरीके इसलिए मैंने यहाँ पर अस्तर के कपड़े को थोड़ा बड़ा कर लिया हुआ है। अब देखिए मैं यहाँ पर हाई की पट्टी अटैच कर रही हूँ। मैंने दूसरा वाला पार्ट भी इसी तरीके से रेडी कर लिया है। और इस तरीके से आपको हाई की पट्टी लगा लेनी है। एक्स्ट्रा कपड़ा जो बाहर की तरफ़ निकल रहा हो उसे आपको कट कर लेना है। अब हम यहाँ पर हुक की पट्टी लगा लेंगे।
तो देखिए हमने यहाँ पर हुक की पट्टी भी लगा ली है। अब हमें यहाँ पर आर्मोल्स की गोलाई देनी है। तो देखिए हाफ़ इंच जितनी हमें यहाँ पर गोलाई दे देनी है, क्योंकि यहाँ पर शोल्डर कम ही है हमारे तो ज़्यादा गहराई हमें नहीं देनी है। और इस तरीके से आपको कट कर लेना है। कट करने के बाद सिलाई लगाकर पैक कर लेना है। दूसरी तरफ़ भी आपको इसी तरीके से कर लेना है। अब आपको यहाँ पर नेक में फिनिशिंग देने के लिए उरेब पट्टी का यूज़ करना है। अगर आप चाहें तो पाइपिंग भी लगा सकते हैं। मैंने यहाँ पर उरेब पट्टी कट करी हुई है और नेक में छोटे छोटे से कट लगा दिए हैं और पट्टी को पलटकर एक सिलाई आपको इस तरफ़ लगा लेनी है। अब पट्टी को फोल्ड करके आपको इसके ऊपर सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए हमने यहाँ पर इसे तैयार कर लिया है। हाई हुक की पट्टी लगाने के बाद अब हम नीचे की तरफ़ कमर पट्टी लगा लेंगे। तो इस तरीके से आपको कमर पट्टी लगा लेनी है यहाँ पर। तो देखिए हमारे दोनों ही पार्ट रेडी हो गए। अब हम स्लीव्स रेडी करेंगे। तो स्लीव्स में हमारा कपड़ा थोड़ा साइड में कम था तो मैंने वहाँ पर जॉइंट लगा लिए हैं। एक्स्ट्रा कपड़े को कट करने के बाद हम इसे पलट कर सिलाई लगा लेंगे इस तरीके से और एक सिलाई ऊपर फिनिशिंग की तरफ़ लगा लेंगे। साइड से सिलाई लगाकर इसे पैक कर लेंगे और यहाँ पर हम इस तरीके से एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। देखिए बैक पार्ट रेडी किया हुआ है मैंने इस तरीके से और यहाँ पर मैंने नेक भी रेडी कर लिया है। सेंटर मार्किंग कर लेनी है हमें। अब यहाँ पर नेक को इस तरीके से बीच में रखना है और इस पर सिलाई लगाकर इसे अटैच कर लेना है। तो देखिए हमने जो नेक Cutting किया था, इसे हमने एक्स्ट्रा कपड़े पर अटैच करने के बाद इसमें साइड से कपड़ा जो कट था उसे कट करके फोल्ड कर लिया है और इसे हमने अपने ब्लाउज़ के कपड़े पर अटैच कर लिया है और यहाँ पर छोटे छोटे से कट लगा दिए हैं ताकि ये अच्छी तरीके से फोल्ड हो जाए। अब इसे पलट कर एक सिलाई इस तरीके से लगा लेनी है हमें कॉर्नर पर।
और इस पर अभी हम मेन सिलाई नहीं लगाएँगे, वो हम शोल्डर जॉइंट करने के बाद लगाएँगे। तो देखिए फिनिशिंग के साथ हमारा नेक रेडी हो गया है। अब यहाँ पर हम बैक पार्ट में प्लेट्स डाल देंगे। तो दोनों ही तरफ़ आपको इस तरीके से प्लेट्स डाल लेनी है। अब शोल्डर जॉइंट कर लेंगे हम यहाँ पर। तो देखिए इस तरीके से आपको शोल्डर जॉइंट करना है पट्टी को बाहर की तरफ़ निकालने के बाद। इस तरीके से फोल्ड कर लीजिए तो आपके शोल्डर फिनिशिंग के साथ अटैच हो जाएँगे। दूसरी तरफ़ भी आपको इसी तरीके से करना है। यहाँ पर मैंने ऊपर फिनिशिंग की सिलाई लगा ली है। अब मैं यहाँ पर लेस लगाऊँगी। तो लेस हमें इस तरीके से लगानी है यहाँ पर। तो ये मोतियों वाली लेस है। उसे देखिए मैंने यहाँ पर फुट चेंज करा हुआ है और वन साइड वाले फुट से मैं यहाँ पर इस तरीके से लेस लगा रही हूँ। तो ये दुल्हन का ब्लाउज़ है, इसके पास ये जो ब्लाउज़ है, इसका लुक बहुत ही अच्छा आएगा ये लेस लगाने के बाद। तो आप भी चाहें तो अपनी पसंद से कोई भी लेस नेक पर लगा सकते हैं, जिससे आपका नेक और भी ज़्यादा सुंदर लगेगा। तो देखिए यहाँ पर इस तरीके से मैं डिज़ाइन दे रही हूँ। तो यहाँ पर लेस को हम घुमाते हुए लगाएँगे। नीचे से लेस को फोल्ड कर लेना है हमें और जो धागा निकल रहा है उसे लेस के बीच में कर देंगे ताकि इसके जो मोती है वो निकले ना। अब यहाँ पर इस तरीके से लेस को लगा लेना है पूरे ही नेक पर। तो जो ये मोती वाली लेस होती है इस पर हम ब्लाउज़, अपने ब्लाउज़ पर लगाते हैं तो इसका लुक बहुत ही अच्छा आता है और दिखने में भी काफ़ी सुंदर लगता है ब्लाउज़। तो देखिए मैंने यहाँ पर इसे नेक पर लगा लिया है और दूसरी तरफ़ भी सिलाई लगाकर हम फिनिशिंग दे देंगे लेस को। साइड से पक्का कर लें आप। ठीक है, यहाँ पर भी सिलाई लगा लेनी है आपको। मैंने सिलाई लगा ली है। अब हमें बैक पार्ट का सेंटर मार्किंग करना है इस तरीके से और फ्रंट पार्ट को इसके ऊपर रखकर पिन लगा लेनी है। इससे ये होगा कि हमारा जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है वो साइड में चला जाएगा। उसके बाद एक कच्ची सिलाई लगा लेनी है आपको यहाँ पर। एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर देना है और हाथ से इस तरीके से फिनिशिंग दे देंगे और ऊपर से आर्मोल्स की कटिंग कर दें आप, जो भी एक्स्ट्रा निकल रहा हो। और इसे यहाँ से देखिए स्लीव्स को जॉइंट कर लेना है।
तो स्लीव्स आपको हमेशा सेंटर से ही जॉइंट करना होती है। तो सेंटर में हम जो कट लगाते हैं उसे शोल्डर के ऊपर रखकर आपको स्लीव्स को जॉइंट करना होता है यहाँ पर। तो देखिए हमने दोनों ही तरफ़ की स्लीव्स जॉइंट कर दी है। अब हम ब्लाउज़ की सीधी तरफ़ सिलाई लगाएँगे अपनी स्लीव्स के जॉइंट से जॉइंट को मिलाते हुए। तो ये सिलाई आपको इस तरीके से लगा लेनी है। ये हमारी गुम सिलाई होती है जो कि ब्लाउज़ के अंदर चली जाती है। अब हमने ब्लाउज़ को उल्टा कर लिया है और यहाँ पर हम एक सिलाई एक पैर का मार्जिन रखते हुए लगा लेंगे। इसके बाद यहाँ पर फिटिंग लगाएँगे तो 32 साइज़ का ये ब्लाउज़ है तो उसका फोर्थ पार्ट ले लेंगे हम 8 इंच और यहाँ पर ले लेंगे 6.5 इंच और इसे नीचे की तरफ़ मिला देंगे। और यहाँ पर स्लीव्स का राउंड ले लेना है हमें तो वो फाइव इंच पर है, इस तरीके से। तो देखिए हमारी फिटिंग की सिलाई यहाँ पर सीधी ही आ रही है। तो देखिए यहाँ पर मैं तीन सिलाई लगा रही हूँ फिटिंग की। आपको दूसरी तरफ़ भी इसी तरीके से फिटिंग लगा लेनी है। तो ये ब्लाउज़ हमारा कंप्लीट हो गया है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।